तो दोस्तों Poco series बिल्कुल भी discontinue नहीं होने वाली है Redmi K20, K20 Pro launch होने के 1-2 महिने बाद आप लोगों को Poco F2 देखने को मिलने वाला है साथी दोस्तों Poco F2 थोड़े दिनों पहले Geekbench पर लिश्टर्ड हुआ था जहां से हमें एक information मिल गई थी कि Poco F2 में आप लोगों को ने आप ड्रेगन 855 का प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है साथी इन डिस्प्ले फिंगर्पेंड सेसर और पोप आप सेलफी कैमरा तो दोस्तों आज कि स वीडियो के अंदर में आप लोगों को Poco F2 के बारे में ही बताने वाला हूँ अगर आप जाना चाहते हैं स्वोन के बारे में ज़दा तो बने रही है इस वीडियो में तो शुरू करते हैं इस phone के design से तो यहाँ पर आप लोगों को glass bag देखने को मिल जाएगा जो की glossy gradient finishing के साथ आने वाला है साथ ही आप लोगों को triple rear camera का setup देखने को मिलने वाला है तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस phone के friend panel के बारे में तो यहाँ पर आप लोगों को 6.39 inches की एक full HD plus super avlade display देखने को मिल जाएगा जो की full view display होने वाला है यहाँ पर आप लोगों को in display fingerprint sensor और pop-up selfie camera देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस phone के processor के बारे में तो यहाँ पर आप लोगों को snapdragon 855 का processor देखने को मिल जाएगा साथी आप लोगों को android pie का support मिलने वाला है MIUI 10 के साथ साथी आप लोगों को 664 GB और 8128 GB के दो models देखने को मिल जाएगे तो अब बात कर लेते हैं इस phone के rear cameras के बारे में तो यहाँ पर आप लोगों को triple rear cameras का setup देखने को मिल जाएगा जिसका main sensor वह 48 MP का जिसमें आप लोगों को Sony IMX586 का sensor देखने को मिल जाएगा साथी 16 MP का ultra wide angle lens और आप लोगों को 8 MP का tele photo lens देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस phone के front camera के बारे में तो यहाँ पर आप लोगो 32 MP का pop-up selfie camera देखने को मिलने वाला है तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस phone के battery live के बारे में तो यहाँ पर आप लोगो 4000 MP की battery देखने को मिल जाएगी और आप लोगो इस phone में Corning Gorilla Glass 5 का support मिलने वाला है तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस phone के security के बारे में तो यहाँ पर आप लोगो in display fingerprint sensor देखने को मिलने वाला है साथी आप लोगो official lock का भी option देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं इस phone के launching date के बारे में तो Redmi K20, K20 Pro launch होने के एक से दो महीने बाद आप लोगों को यह phone देखने को मिल सकता है आज के इस वीडियो के अंदर बस इतना ही है जो आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक कर दिजिएगा चैनल सबस्क्राइब करने के बाद इस notification bell को भी on कर लिजिएगा ताकि आप लोगों को सब notification मिल जाएं सुगर इस तब तक के लिए जैन वंदे मात्रम